हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with Vishal Singh में। जी हाँ दोस्तों, आपको ये थंबनेल देखकर मालूम चल गया होगा कि स्कॉलरशिप सबका आने लगा है। शायद आपके दोस्त का आ गया होगा, आपके कॉलेज में आ गया होगा, लेकिन आपका नहीं आया होगा। तो आइए इस वीडियो में हम जानते हैं क्या आपको इस समय करना है, क्या नहीं करना है। तो शुरू से अंत तक इस वीडियो में बने रहिए। और एक आपको यहाँ पे बहुत ही आश्चर्यजनक स्टेटस मैं आपको दिखाने वाला हूँ और आपको शायद विश्वास ही नहीं होगा कि इनका स्कॉलरशिप कैसे आ गया, लेकिन स्कॉलरशिप आ गया है तो फाइनली अब इसमें तो कुछ किया नहीं जा सकता है। जिसका नहीं आया है, अगर आपका स्टेटस उस तरह शो हो रहा है तो शायद आपका भी आ सकता है। और उन्होंने क्या किया था, क्या प्रोसेस था, आइए इस वीडियो में हम जानेंगे। तो फिलहाल तो आइए अब चलते हैं वीडियो के आगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल पे पहली बार आते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तो सबसे पहले देखिए कि एक स्टूडेंट ने हमें भेजा था अपना, तो इसका स्कॉलरशिप आ गया, कितना आया है, आठ हज़ार दो सौ दो सौ चालीस रुपये यहाँ पे आया है। अगर आपका स्कॉलरशिप आ रहा है तो आपको मालूम हो जाना चाहिए कि यहाँ पे आपका शो होगा, मतलब पी एफ एम एस के थ्रू यहाँ पे आ रहा है पैसा। इस तरह आपके लिए मतलब आ जाएगा एस एम एस में। ये यहाँ पे पहचान है कि हमारा स्कॉलरशिप आ रहा है। तो ये हो गया एक यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो ये भी देखिए, मतलब इसका एक ये भी स्टूडेंट है, इनका भी स्कॉलरशिप आया है दो, दो मतलब तेईस हज़ार छः सौ रुपये यहाँ पे टोटल इनका आया है। उसके बाद यहाँ पे आगे चलते हैं। आगे चलने के बाद एक और स्टूडेंट का आया है, टोटल क्रेडिट यहाँ पे बत्तीस हज़ार आठ सौ सोलह रुपये अवेलेबल है। मतलब ये भी एक आया है, नहीं सॉरी, क्रेडिट इनके अकाउंट में हुआ है इक्यासी सौ रुपये टोटल यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे एक मैं दिखा रहा हूँ ये चैटिंग में आपको कि आपको विश्वास हो जाएगा कि हाँ एक स्टूडेंट है जिनका मतलब स्टेटस गलत था, उनका भी आ चुका है। तो ऐसे ही पैसे आ रहे हैं। पहले मैं बात कर लेता हूँ पैसे की, तो स्कॉलरशिप के पैसे अब भेजे जा रहे हैं और आपको मालूम अब हो जाना चाहिए कि यहाँ पे इकतीस मार्च तक आना है। इकतीस मार्च तक आना है तो आज आपका उनतीस तारीख है, उनतीस, तीस, इकतीस, तीन दिन बचे हैं। लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, जब तक बजट रहेगा तब तक आपको पैसा आएगा। कई बच्चे सोच रहे हैं कि केवल इकतीस मार्च तक आएगा स्कॉलरशिप, नहीं, ऐसा नहीं है। इकतीस मार्च तक अगर आपका बजट रहा तो अप्रैल में भी पैसे भेजे जाएंगे, तो इसकी आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए, अप्रैल में भी पैसे आएंगे और आपका स्कॉलरशिप हंड्रेड परसेंट आएगा इस समय, क्योंकि बजट इस समय बढ़ाया गया था कुछ बजट रुपये मतलब, तो इस समय सब इसमें चांसेस है कि सबका स्कॉलरशिप आ जाए। जिसका स्टेटस सही है केवल उसका मैं बात कर रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट चांस है स्कॉलरशिप आ जाए। लेकिन जिसका गलत है उसके लिए भी न्यूज़ है, लेकिन वो अगले वीडियो में मैं बताऊंगा कि उसका क्या न्यूज़ है जिनका गलत है।
अब देखिए यहाँ पे एक स्टूडेंट ने मुझे बहुत पहले जब इनका गलत हुआ था तो उन्होंने अपना स्कॉलरशिप का स्टेटस भेजा था। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे शो हो रहा था यूआईडी नेवर इनेबल्ड वाला, यहाँ पे प्रॉब्लम था डीबीटी वाला इनका। तो इन्हों इनका वेरीफाई भी हो गया था चौबीस दो दो हज़ार तेईस को इनका वेरीफाई भी हो गया था, लेकिन सबको मालूम है कि वेरीफाई होता है तो बैंक वाला भी यहाँ पे अपडेट होता है। इन्होंने कहा कि सर हमने सही करा दिया है, लेकिन हमारा यहाँ पे सही नहीं हुआ है, हमारा यहाँ पे सही नहीं हुआ है, क्या हमारा स्कॉलरशिप आएगा कि नहीं आएगा। हमने कहा था कि आप अपने तरफ से कोशिश कर लीजिए कि आपका स्कॉलरशिप सब सही है कि नहीं सही है, मतलब आप बैंक में जाकर जांच कर लीजिए हमने सही कराया है कि नहीं। तो इन्होंने कहा हाँ सर हमने बैंक में गए थे, वहाँ से सही करा चुके हैं। तो इन्होंने सब कुछ बैंक से कर लिया था, लेकिन अपडेट नहीं हुआ स्टेटस, स्टेटस अपडेट नहीं हुआ, सब बैंक से सही कर लिया करा लिया था और इन्होंने फिर मतलब आ, कुछ नहीं किया। और देखिए आज इन्होंने मैसेज किया हमको कि सर मेरी स्कॉलरशिप आ गई है। हमने कहा कंग्रेचुलेसन, धन्यवाद। और यही इक्यासी सौ रुपये इनका ही आया, इनको बहुत खुशी है और इस बात के लिए मैं भी मतलब खुश हूँ कि इनका स्कॉलरशिप आ गया। तो ये रहा, रहा कि आपको स्टेटस, आपको स्टेटस यहाँ पे हमको लगता है मायने नहीं रखता। अगर आपने बैंक वाला ये सही कराया है, अगर ये U I D enable disable वाला है, बेनिफिशरी वाला जो भी मामला है, ये अगर ये आपने सही कराया और अपडेट नहीं हुआ तो इससे कोई दिक्कत नहीं है हमको लग रहा है। तो यहाँ पे लग रहा है कि इन बच्चों का भी स्कॉलरशिप आएगा जिनका ये दिक्कत है, जिनका ये मतलब शो नहीं हो रहा है स्टेटस में, केवल बैंक अकाउंट वाला, केवल बैंक अकाउंट वाला आप देख सकते हैं आपके सामने है स्टेटस यहाँ पे वेरीफाई है, देख सकते हैं चौबीस दो को, लेकिन बैंक वाला प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है। लेकिन यहाँ पे इन्होंने कहा कि सर मेरा स्कॉलरशिप आ गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे इन, इनका इक्यासी सौ रुपये क्रेडिट हुआ है। अगर आपको नीचे कोई भी डाउट है, इस वीडियो में था बस इतना ही। अगर आपको नीचे कोई भी डाउट है तो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं, या मेरे टेलीग्राम चैनल है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल पे। तो फिलहाल था इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में और भी अन्य जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।